नमस्कार, राधे राधे सभी छात्रों को। तो जैसा कि आज महाशिवरात्रि का पर्व है, तो सभी छात्रों को MD CAREER CLASSES की तरफ से महाशिवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। और इस महाशिवरात्रि के अवसर पर हम लोग आज इस क्लास के माध्यम से नेक्स्ट जो चैप्टर है वो पढ़ने वाले हैं। पिछली क्लास में यानी कल की क्लास में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि भारतीय संविधान की प्रियम्बल जो है, प्रस्तावना है, उससे संबंधित हमने बातें करी थी। तो प्रियम्बल के बाद हम नेक्स्ट देखें कि भारतीय संविधान जो है इसके अंदर नेक्स्ट हम बात क्या करने वाले हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट हम लोग देखेंगे कि जो संविधान है, इस संविधान के अंतर्गत कुछ बेसिक बातों के बारे में पढ़ लेते हैं। बेसिक चीज़ें जो है जहाँ से सवाल बार बार पुटअप होता रहता है, क्योंकि प्रस्तावना पढ़ने के बाद हम देखने वाले हैं कि संविधान, या इसे कहें तो कॉन्स्टिट्यूशन। दोस्तों सबसे पहले सवाल आता है कि संविधान है क्या, संविधान किसे कहा जाता है। तो दोस्तों मैंने कल बताया था कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में कहा गया है कि भारतीय जनता के द्वारा इसे जनता के लिए ही बनाया गया था। दोस्तों ध्यान रखेंगे कि संविधान जो होता है वह किसी भी देश जो होता है, अगर बात करें कि कोई भी राष्ट्र या देश है, उस राष्ट्र या देश को कि प्रशासन एवं शासन को चलाने के लिए जो नियम और कानून होते हैं, इन नियम और कानून का जो लेखा जोखा होता है वही लेखा जोखा, या दोस्तों बात करें कि यही लेखा जोखा या जिसे हम बात कहें तो बही खाता जो होता है, इसे ही हम लोग संविधान कहते हैं। कभी पूछ लेता है कि संविधान क्या होता है, तो किसी भी देश के प्रशासन, शासन, राजनीतिक व्यवस्था को जो चलाने के लिए नियम और कानूनों का लेखा जोखा होता है या वही खाता जो होता है, दैट्स वही आपका कॉन्स्टिट्यूशन या संविधान कहलाता है। दोस्तों ये बही खाता या लेखा जोखा जो होता है वो दो प्रकार का हो सकता है। हो सकता है कि वो लिखित रूप में हो और हो सकता है कि वह लिखित रूप में ना होकर के अलिखित रूप में हो। तो दोस्तों यहाँ बेसिक चीजें देखें कि संविधान जो है वह दो शब्दों से मिलके बना है, एक तो है सम और दूसरा है विधान।
सम का मतलब होता है मेरे प्यारे छात्रों समान, और विधान का मतलब होता है विधि या विधान। यानी कि संविधान शब्द जो है, इस संविधान शब्द का अगर हम शाब्दिक अर्थ देखें तो दोस्तों शाब्दिक अर्थ होता है समान विधि, यानी कि सभी के लिए समान क्या है, विधि है। संविधान में उल्लेखित कोई भी नियम और कानून या विधि जो है वह किसी भी व्यक्ति या नागरिक के साथ भेदभाव नहीं करता है, वो सबके लिए क्या है, समान है। तो यहां पे ध्यान रखेंगे कि संविधान जो है उसका शाब्दिक अर्थ है समान विधि। दोस्तों नेक्स्ट बात करें अगर हम लोग कि जो संविधान है, इस संविधान शब्द का, संविधान शब्द का दोस्तों सर्वप्रथम प्रयोग किसके द्वारा किया गया था? तो संविधान शब्द का अगर सर्वप्रथम प्रयोग देखा जाए तो एक ब्रिटेन के विचारक थे जिनका नाम था हेनरी मेनन के द्वारा सर्वप्रथम संविधान शब्द का प्रयोग किया गया था। अगर आपसे सवाल पूछ लेता है कि संविधान का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था, तो ब्रिटेन के एक हेनरी मेनन के द्वारा सर्वप्रथम संविधान का प्रयोग किया गया था या संविधान शब्द का प्रयोग किया गया था। दोस्तों यहां से अगर हम आगे बात करें कि जो संविधान है, अभी हम बात कर रहे थे कि संविधान के प्रकारों के बारे में, तो मेरे दोस्तों याद रखेंगे कि संविधान जो है सामान्यतः इसकी प्रकृति दो प्रकार की होती है। अभी हमने डिस्कस किया था, हो सकता है कि वो संविधान किस रूप में हो, तो आप कहेंगे लिखित रूप में। अगर लिखित रूप में है तो उसे कहते हैं लिखित संविधान, और यदि हो सकता है कि वह संविधान लिखित रूप में ना हो तो दोस्तों उसे कहेंगे अलिखित संविधान। कभी पूछ लेता है कि लिपि के आधार पर संविधान कितने प्रकार का होता है, तो दो प्रकार का होता है दोस्तों, एक लिखित संविधान होता है और एक अलिखित संविधान होता है। जैसे बात करें कि लिखित संविधान क्या होता है, तो लिखित संविधान उसे कहते हैं जिसके जो साक्ष्य हैं वो प्रमाण या साक्ष्य के उसके जिसके जो प्रमाण है वो साक्ष्य के रूप में प्रयोग किए जा सकते हैं, या जो लिखित रूप में होता है जिसमें विधि विधान लिखित रूप में है वो लिखित संविधान होता है, और जो लिखित रूप में नहीं है वो अलिखित संविधान होता है। यानी कि अलिखित संविधान वह है जिसे साक्ष्य के रूप में प्रयोग नहीं कर सकते, या वह है जो संविधान लिखित रूप में नहीं है। अलिखित संविधान की बात कर ली, लिखित की बात करें तो वो है जिस संविधान को साक्ष्य के रूप में प्रयोग कर सकते हैं, जो संविधान लिखित रूप में है उसे हम लोग कहते हैं अलिखित संविधान, सॉरी लिखित संविधान। तो कभी पूछ लेता है कि लिखित और अलिखित संविधान में क्या अंतर है, तो दोस्तों बताएंगे कि लिखित संविधान वह संविधान होता है जो लिपिबद्ध है या जिसके लिखित रूप उपलब्ध हैं या जिसे हम साक्ष्य के रूप में प्रयोग कर सकते हैं। अलिखित संविधान वह है जिसे साक्ष्य के रूप में प्रयोग नहीं कर सकते और जिसका लिखित रूप नहीं है उसे अलिखित संविधान के नाम से जाना जाता है। दोस्तों अगर हम लोग बात करें कि लिखित और अलिखित संविधान के अंतर्गत कि लिखित और अलिखित संविधान जो है इसकी कहानी क्या है। दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात कर लेते हैं लिखित संविधान में, देखो लिखित संविधान में दो तीन सवाल याद रखने। एक तो क्या याद रखेंगे, सबसे पुराना व सबसे छोटा लिखित संविधान। सबसे पुराना भी है और सबसे छोटा भी है, और कैसा है, लिखित संविधान है। सबसे पुराना व सबसे छोटा लिखित संविधान की बात करें तो ये आपका अमेरिका का संविधान है। अमेरिका का जो संविधान है मेरे प्यारे छात्रों, इस अमेरिका के संविधान में अगर बात करें तो इसमें मात्र अनुच्छेद टोटल कितने हैं, सात हैं। अगर पूछ लेता है कि अमेरिका के संविधान में कुल अनुच्छेद कितने हैं तो आप कहेंगे सात। इस संविधान को कब लिखा गया था तो ध्यान रखेंगे इसे लिखा गया था सत्रह सौ नवासी में। कब लिखा गया था? सत्रह सौ नवासी में। जबकि इधर पूछ लेता है कि सबसे पुराना अलिखित संविधान कौन सा है, तो सबसे पुराना अगर अलिखित संविधान की बात करें दोस्तों तो सबसे पुराना अलिखित संविधान जो है वो संविधान आपका ब्रिटेन का है। किसका है? ब्रिटेन का। यानी ब्रिटेन का संविधान जो है वो सबसे पुराना अलिखित संविधान है। जबकि बात करें कि सबसे पुराना लिखित संविधान कौन सा है तो सबसे पुराना लिखित संविधान जो है वो आपका हो जाएगा कौन सा, तो दोस्तों यहां लिखा हुआ है ब्रिटेन का संविधान। नेक्स्ट मेरे प्यारे दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं इसी में कि इस पे और क्या सवाल बन सकते हैं सर, तो नेक्स्ट सवाल बनेगा कि लिखित संविधान में अगर पूछ लेता है आपसे कि एशिया का, एशिया का सबसे पुराना, एशिया का सबसे पुराना लिखित संविधान, एशिया का सबसे पुराना लिखित संविधान कौन सा है? तो एशिया की बात कर रहे हैं, एशिया में सबसे पहले लिखा गया था जापान के द्वारा। जापान का संविधान एशिया का सबसे पुराना संविधान है। दोस्तों कब लिखा गया था? 1860 ईस्वी में। यानी कि विश्व का सबसे पुराना पूछेगा, या मैं लिख देता हूं विश्व का सबसे पुराना पूछेगा तो अमेरिका का संविधान, एशिया का सबसे पुराना पूछेगा तो जापान का संविधान। बट ध्यान रखेंगे दोनों संविधान जो हैं वो कैसे हैं, लिखित रूप में। इधर अलिखित में पूछेगा कि सबसे पुराना संविधान कौन सा है, तो अलिखित में आप लोग लिखेंगे ब्रिटेन का संविधान है। मैं यहां नेक्स्ट स्लाइड में बात करता हूं कि लिखित संविधान में और क्या पॉइंट बन जाते हैं। तो दोस्तों लिखित संविधान में सवाल जो बनेगा वो है आपका, देखो अगर पूछ लेता है कि विश्व का, विश्व का सबसे बड़ा, विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान, एक एक पॉइंट समझना है यहाँ पे, फैक्चुअल बातें कर रहे हैं हम लोग आज। विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान आप कहेंगे भारतीय संविधान, भारतीय संविधान। अगर विश्व में सबसे बड़ा लिखित संविधान पूछ रहा है तो भारतीय संविधान है, जिसके बारे में आपने पढ़ा होगा तीन सौ पंचानवे इसमें अनुच्छेद, इसमें पढ़ा होगा बारह अनुसूची और लगभग 25 या 26 इसके अंदर क्या है भाग। ये वर्तमान में देखें तो ये 460 से अधिक अनुच्छेद हैं, बट फिर भी तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद है अगर मूल संविधान के अकॉर्डिंग देखें और वर्तमान में। हाँ, चार सौ साठ से अधिक कैसे है, जैसे कि 21 का ए जोड़ दिया गया, बट वैसे देखा जाए दोस्तों तो तीन सौ पंचानवे ही अनुच्छेद हैं। तो हम बात कर रहे हैं भारतीय संविधान। भारतीय संविधान वो संविधान है जो कि विश्व का सबसे बड़ा संविधान है। नेक्स्ट बात करें इक्कीसवीं सदी का, इक्कीसवीं सदी का संविधान। और दोस्तों 21वीं सदी का जब भी संविधान पूछेगा तो आंसर लगाएंगे नेपाल का संविधान। 21वीं सदी का संविधान जो है वो नेपाल का संविधान है, जिसे 2015 में लिखा गया। तो अगर 21वीं सदी की बात कर रहे हैं कि 21वीं सदी के अंदर जो संविधान है वो कौन सा है, तो वो हो जाएगा आपका नेपाल का। अगर हम बात करें दोस्तों कि यहां से आगे की कि जो संविधान है, संविधान के द्वारा हमने बात करी कि दो प्रकार का संविधान होता है, एक लिखित होता है और एक कौन सा होता है, अलिखित। हमने अलग-अलग बात भी करी कि लिखित संविधान जो है इसके अंदर अगर बात करी हमने कि लिखित संविधान के अंदर कौन सा सबसे बड़ा है, सबसे पुराना है, तो वहाँ लिखित में हमने अमेरिका का सबसे पुराना देखा। फिर हमने बात करी थी कि अमेरिका के अलावा देखो यहाँ पे एशिया का सबसे पुराना जापान का देखा। अलिखित में हम लोगों ने बात करी। इसके बाद नेक्स्ट हमने लिखित में दो पॉइंट और देखे, विश्व का सबसे बड़ा कौन सा है, तो भारत का संविधान है, और 21वीं सदी में देखो नेपाल का संविधान। इसके बाद देखो दोस्तों याद रखना है एक थाईलैंड भी है, इस थाईलैंड से भी सवाल आ जाता है, तो इसका संविधान 2016 में। ये दो पॉइंट याद रखेंगे। 21वीं सदी का अगर फर्स्ट पूछ लेता है तब तो आपको नेपाल है, और अभी नवीनतम की बात करें तो 2016 में थाईलैंड के द्वारा भी अपना संविधान लागू किया गया। इसके बाद देखें कि दोस्तों एक संविधान का और वर्गीकरण है। अगर संविधान की बात करें तो इस संविधान का एक वर्गीकरण और दिखाई देता है जिसे कहते हैं एकात्मक संविधान, एकात्मक संविधान, एकात्मक संविधान, और एक इसको कहा जाता है संघात्मक संविधान। एकात्मक और संघात्मक या संघीय संविधान। एकात्मक का मतलब होता है दोस्तों जब किसी देश की शक्ति किसी एक व्यक्ति, पद या संस्था के अंदर निहित होती है तो उसे कहते हैं एकात्मक संविधान। जैसे यहां एग्जाम्पल के तौर पर लिख सकते हैं अमेरिका। संघात्मक सरकार होता है जहां पर किसी एक संस्था या व्यक्ति के पास सर्वोच्च शक्ति नहीं होती है, वहां संघात्मक सरकार संविधान होता है, जैसे कनाडा। मैं यहां नोट करके एक पॉइंट लिखा रहा हूं दोस्तों, कभी पूछ लेता है कि भारतीय संविधान जो है वो भारतीय संविधान का लक्षण कैसा है, तो भारतीय संविधान के बारे में ध्यान रखेंगे। भारतीय संविधान न तो एकात्मक है और ना ही संघात्मक।
भारतीय संविधान में एकात्मक और संघात्मक दोनों ही रूप दिखाई देते हैं। जब भारत में आपातकालीन सुविधा, जो आपातकाल लग जाता है तो उस समय सारी शक्तियां केंद्र के पास आती हैं, then वहां एकात्मक लक्षण दिखाई देते हैं और सामान्यतः संघात्मक लक्षण भी है। तो भारतीय संविधान के बारे में अगर पूछ लेता है तो ध्यान रखेंगे न तो ये एकात्मक है और दोस्तों ना ही ये कैसा है, संघात्मक। नेक्स्ट बात करेंगे यहां से कि हमारा जो भारतीय संविधान है, ये बेसिक पॉइंट थे जो मैंने पिछली क्लास में आपको नहीं पढ़ाए थे, वो आज मैं कंप्लीट कर रहा हूं कि संविधान के स्रोत क्या हैं। हमने पढ़ा था कि भारतीय संविधान के अंदर बहुत सारे विदेशी संविधानों के अध्ययन करने के बाद इसमें बातों को ऐड किया गया था दोस्तों। इसलिए ध्यान रखना है कि संविधान के स्रोतों में कई सारे देशों के नाम आते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें, एक तो आपका ब्रिटेन और एक हम लोग बात कर लेंगे यहाँ पे अमेरिका। ये दो देश थोड़े इंपॉर्टेंट भी हैं और यहाँ सवाल भी ज्यादा आते हैं। बात करें कि ब्रिटेन के संविधान से क्या-क्या चीजें भारतीय संविधान के अंदर एडॉप्ट की गई हैं, तो ब्रिटेन के संविधान से बात करें सबसे पहले तो दोस्तों बताएंगे कि इकहरी नागरिकता, इकहरी जो नागरिकता है, इस इकहरी नागरिकता का प्रावधान कहां से लिया गया है? ब्रिटेन से। आप बात करेंगे इसके अलावा संसदीय शासन प्रणाली, संसदीय शासन प्रणाली दोस्तों कहां से ली गई है? संसदीय शासन प्रणाली ये भी ब्रिटेन से ली गई है। दोस्तों बात करेंगे विधि का शासन, विधि का शासन शब्द जो है वो कहां से लिया गया है? ब्रिटेन से। पढ़ेंगे आर्टिकल 14, उसमें कहा गया कि विधि का शासन जो है तो विधि का शासन भी यहीं से लिया गया है। नेक्स्ट देखें कानून निर्माण की प्रक्रिया, जो संसदीय प्रक्रिया है, कानून निर्माण की प्रक्रिया भी दोस्तों ये भी कहां से ली गई है? ये भी आपके ब्रिटेन से ही ली गई है। यानी कि इकहरी नागरिकता ब्रिटेन से ली गई है, संसदीय शासन प्रणाली ब्रिटेन से ली गई है, फिर हमने विधि का शासन, कानून निर्माण की प्रक्रिया। नेक्स्ट आपने एक चीज पढ़ी होगी मंत्री परिषद, और ये मंत्री परिषद का उत्तरदायित्व जो है, जैसे आपने पढ़ा है कि मंत्री परिषद दो प्रकार का उत्तरदायित्व होता है उसका, सामूहिक रूप से वो लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, जबकि बात करें व्यक्तिगत रूप से वह राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होती है। तो दोस्तों याद रखेंगे कि मंत्री परिषद जो है इसका उत्तरदायित्व भी कहां से लिया गया है? तो दोस्तों याद रखेंगे कि सर इसका उत्तरदायित्व भी कहीं ना कहीं ब्रिटेन से ही लिया गया है। संसदीय प्रशासन की अधिकांश विशेषताएं ब्रिटेन से ली गई हैं। इसके बाद अगर हम लोग बात करें संवैधानिक उपचार की बात कर लो, संवैधानिक उपचार, ये भी कहां से लिए गए हैं? ये भी आपके ब्रिटेन से लिए गए हैं। ये कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं जो कि ब्रिटेन के संविधान से भारतीय संविधान में शामिल किए गए हैं। तो एक और चीज अगर हम लोग यहीं पे देखें कि हाँ, राष्ट्रपति जो होता है, इस राष्ट्रपति की स्थिति, पोजीशंस, ये भी कहां से ली गई है? तो ये भी आपके ब्रिटेन से। तो ये अपन बात करें छह सात पॉइंट, इकहरी नागरिकता ब्रिटेन से ली गई है, विधि का शासन ब्रिटेन से लिया गया है, संसदीय शासन प्रणाली ब्रिटेन से ली गई है, राष्ट्रपति की स्थिति ब्रिटेन से ली गई है, संवैधानिक उपचार ब्रिटेन से लिया गया है और मंत्रिपरिषद का उत्तरदायित्व भी कहां से लिया गया है? ब्रिटेन से। दोस्तों ये अगर अमेरिका की बात करें तो सबसे बड़ी चीज अमेरिका से क्या लिया गया है? अमेरिका से लिया गया है न्यायपालिका, न्यायपालिका अमेरिका से लिया गया है न्यायिक पुनरावलोकन, न्यायिक पुनरावलोकन। इसके बाद देखें अमेरिका से क्या लिया गया है? अमेरिका से लिए गए हैं मौलिक, मौलिक अधिकार। अमेरिका से क्या लिया गया है? मौलिक अधिकार। एक एक करके समझना है। न्यायपालिका, जैसे हमारे भारत में न्यायपालिका है तो उसी प्रकार से न्यायपालिका संबंधी प्रावधान कहीं ना कहीं भारतीय संविधान में अमेरिका से प्रेरित है। इसके अलावा मौलिक अधिकार, न्यायिक पुनरावलोकन, और अगर चौथी बात करें तो आपने पढ़ा होगा उपराष्ट्रपति का पद, उपराष्ट्रपति का पद यहीं से प्रेरित है। इसके बाद दोस्तों बात करें तो राष्ट्रपति पति को पद से हटाने का महाभियोग व महाभियोग की प्रक्रिया, ये भी कहां से ली गई है? अमेरिका से। एक और है संविधान में दोस्तों ध्यान रखना है, विधि का समान संरक्षण आर्टिकल 14 में जिसका उल्लेख किया गया है, ये भी कहां से अमेरिका से लिया गया है। तो विधि का समान संरक्षण देख लें। इसके अलावा और अगर देखें कि राष्ट्रपति तीनों सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति होता है, ये भी कहीं ना कहीं कहाँ से प्रेरित है? तो ये भी आपका अगर हम लोग बात करें यहीं से प्रेरित है। तो लिख सकते हैं कि जिस प्रकार से हमारे भारत में कहा गया है कि राष्ट्रपति तीनों सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर है, ये भी अमेरिका के ही प्रावधान से है। इसके अलावा हमने पढ़ा था प्रस्तावना इंपॉर्टेंट चीज थी, प्रियम्बल कल ही पढ़ी है, ये भी कहाँ से ली गई है? तो ये भी आपकी अमेरिका से लिया गया है। ये कुछ प्रावधान अमेरिका से, न्यायपालिका, न्यायिक पुनरावलोकन, मौलिक अधिकार, उपराष्ट्रपति का पद, महाभियोग की प्रक्रिया, विधि का समान संरक्षण, राष्ट्रपति तीनों सेनाओं का सर्वोच्च, प्रस्तावना या प्रियम्बल। इसके बाद तीसरा देश देखें, थर्ड पे दोस्तों अगर बात कर लेते हैं तो थर्ड पे लिख लेते हैं आयरलैंड। आयरलैंड के संविधान से, और आयरलैंड के संविधान से अगर जो चीज ली गई है जो अपने लिए इंपॉर्टेंट है वो है दोस्तों डीपीएसपी, यानी कि राज्य के नीति निदेशक तत्व, ये आयरलैंड से लिए गए हैं। इसके बाद दोस्तों बात करें यूएसएसआर या रूस, इससे क्या लिया गया है? तो रूस से लिया गया है साहब, अगर बात करें मौलिक कर्तव्य, मौलिक कर्तव्य, पंचवर्षीय योजनाएं, पंचवर्षीय योजना, ये कहीं ना कहीं कहाँ से प्रेरित है? तो ये बात करेंगे हम लोग कि ये बातें कहीं ना कहीं यूएसएसआर या रूस के संविधान से। दोस्तों नंबर चार की बात, पांच की बात करें तो नंबर पांच पर आ जाता है आपका जर्मनी। जर्मनी का वाइमर संविधान। इस जर्मनी के वाइमर संविधान से कौन-कौन से पॉइंट लिए गए हैं? देखो जर्मनी के वाइमर संविधान से सामान्यतः लिखाया पढ़ाया जाता है कि यहां से मैं दो चीज बता देता हूं आपको। एक तो आपातकालीन प्रावधान और एक ध्यान रखेंगे दोस्तों आपातकाल के दौरान, आपातकाल के दौरान फंडामेंटल राइट, फंडामेंटल राइट्स का समाप्ति की प्रक्रिया। दोस्तों ध्यान रखना है कि जर्मनी के संविधान से जो चीज ली गई है वो कि व्यक्ति के आपातकाल के दौरान जो संविधान के अंदर फंडामेंटल राइट्स हैं, मौलिक अधिकार जो हैं, इनको समाप्त करने की प्रक्रिया जर्मनी से। अगर आपसे पूछे आपातकालीन प्रावधान कहां से लिया गया है, तो दोस्तों ये लिया गया है 1935 के भारत शासन अधिनियम से।
केवल आपातकाल पूछता है तो ये 1935 के भारत शासन अधिनियम से लिया गया है। जब ये बात ऑप्शन में नहीं होती है तो हम जर्मनी का ही नाम लेते हैं, क्योंकि जर्मनी के संविधान में भी आपातकाल के दौरान फंडामेंटल राइट के समापन की प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है। दोस्तों इसके बाद अगर हम बात करें कि और देश कौन सा है, तो एक देश है आपका जिसका नाम है दक्षिण अफ्रीका। दोस्तों दक्षिण अफ्रीका से क्या लिया गया है, तो यहां से लिया गया है, अगर बात करें कि दक्षिण अफ्रीका से, तो यहां से है अपनी संविधान संशोधन की प्रक्रिया, संविधान संशोधन का प्रावधान। यानी सिंपल सी बात करें तो आर्टिकल 368 जो है वो कहीं ना कहीं आपके दक्षिण अफ्रीका के संविधान से ही प्रेरित है। दोस्तों ये बातें थी जो अलग-अलग देशों से भारतीय संविधान के अंदर शब्द लिए गए हैं। इसके बाद एक इंपॉर्टेंट देश और रह जाता है, अगर बात कर ली जाए तो उसकी भी, वो देश है आपका, एक तो हम बात करें देश है फ्रांस। फ्रांस से मैंने कल भी बताया था आपको, फिर भी बता देता हूं, स्वतंत्रता, समता और बंधुता शब्द लिए गए हैं। इन तीनों का अगर हमसे उल्लेख पूछेगा तो बताएंगे ये कहां पर हैं, तो कल ही पढ़ा था हम लोगों ने दोस्तों भारतीय संविधान की प्रस्तावना में। तो भारतीय संविधान की प्रस्तावना में ये शब्द जो उल्लेख हैं, स्वतंत्रता, समता, बंधुता, ये लिए गए हैं फ्रांस से। इसके बाद एक देश है ऑस्ट्रेलिया। दोस्तों ऑस्ट्रेलिया के संविधान से क्या लिया गया है, तो यहां की जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं देखो, एक तो है समवर्ती सूची, मैंने आपको पढ़ाई थी अनुसूची, कमेंट करके बताएंगे कौन सी है, किस अनुसूची में इनका उल्लेख किया गया था कि ऑस्ट्रेलिया के संविधान से समवर्ती सूची ली गई है। इसके अलावा कल की क्लास में ही हमने पढ़ा था कि प्रियम्बल या प्रस्तावना की जो भाषा है, ये भाषा भी कहां से ली गई है, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। मेरे प्यारे दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की समवर्ती सूची यानी कि इसका प्रावधान हमने 1935 के अधिनियम में भी पढ़ा था। फिर हमने बात करी थी कि भारतीय संविधान की अनुसूची 7 में जो विषयों का बंटवारा किया गया है, यानी कि जो सब्जेक्ट का डिवीजन किया गया है, वो 3 शेड्यूल से अनुसूचियों में था। नंबर 1 हमने बात करी थी संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची, और ये 3 सूचियों में जो इसका वर्गीकरण था उनमें से समवर्ती सूची कहां से ली गई है, तो दोस्तों आंसर लगाएंगे कि इसको लिया गया है कहां से, तो अगर हम लोग देखें तो इसको लिया गया आपके ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। अब हम लोग देखें कि क्या कोई और भी देश है जिसका भारतीय संविधान पर प्रभाव दिखाई देता है। तो दोस्तों इसके अलावा हम लोग देख सकते हैं कि और भी कई सारे देश हैं, जैसे एक देश है कनाडा, इसमें जो संविधान का भाग फर्स्ट है, इस भाग फर्स्ट के अंदर जो अनुच्छेद एक है, इस अनुच्छेद की एक के अंदर क्या उल्लेखित है वो आपको पता होगा कि भारत अर्थात इंडिया अर्थात भारत राज्यों का संघ है। तो इस अनुच्छेद एक की जो शब्दावली है वो यहां से ली गई है। और एक ध्यान रखना है कि यहीं से भारत में संघवाद की अवधारणा भी ली गई है, ये भी पॉइंट याद रखना है। एक और पॉइंट में अगर आपको बता दूं कि एक देश है जिसका नाम है जापान, इस जापान से क्या लिया गया है तो वहां ध्यान रखेंगे आर्टिकल 21 जिसे कहा जाता है प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता। तो आर्टिकल 21 की अगर शब्दावली पूछ लेता है तो आप आंसर लगाएंगे कि इसकी शब्दावली जो है वो जापान से ली गई है, जबकि अनुच्छेद एक की शब्दावली कनाडा से ली गई है। मैं एक बार रिवीजन करा देता हूं सारी स्लाइड्स का, शुरू से हमने क्या क्या पढ़ा देखो। दो सबसे पहले हमने बात करी कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में। संविधान जो है वो दो शब्दों से मिलकर बना है, एक सम प्लस विधान, इसका सम का मतलब समान और विधान का मतलब विधि, यानी विधि के लिए जो समान सबके लिए विधि है वह संविधान का अर्थ था। संविधान जो है किसी भी राष्ट्र या देश यानी नागरिकों के द्वारा, जनता के द्वारा बनाया गया राष्ट्र या देश के शासन प्रशासन राजनीति को चलाने के लिए जो नियम और कानूनों का लेखा जोखा या बही खाता होता है वही दोस्तों क्या है, संविधान है। नेक्स्ट मेरे दोस्तों बात करी हमने संविधान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया, हेनरी मेनन के द्वारा, जो कहाँ के थे, तो आप आंसर लगाएंगे ब्रिटेन के रहने वाले थे। दोस्तों नेक्स्ट हमने बात करी संविधान के प्रकार, तो एक तो होता है लिखित संविधान और एक होता है अलिखित संविधान। जब लिखित संविधान की बात करी कि जिसको साक्ष्य के रूप में प्रयोग कर सकते हैं, जो लिपिबद्ध या लिखा हुआ है, जो लिखा हुआ नहीं है साक्ष्य के रूप में प्रयोग नहीं होता है, वो अलिखित संविधान होता है। नेक्स्ट हमने बात करी कि विश्व का सबसे पुराना अगर यहाँ लिखा है कि विश्व का सबसे पुराना और सबसे छोटा लिखित संविधान कौन सा है, तो दोस्तों वहां अमेरिका आएगा। अमेरिका के अगर संविधान की बात करें तो इसमें अनुच्छेद कुल कितने हैं आपके, तो सात अनुच्छेद हैं। कब लिखा गया था? सत्रह सौ नवासी में। फिर एशिया का सबसे पुराना पूछ लेता है तो जापान। जापान के द्वारा जो संविधान लिखा गया था अपना, ये संविधान जापान ने कब लिखा था? 1860 ईस्वी के अंदर। फिर हमने बात करी अलिखित में सबसे पुराना कौन सा है, तो अलिखित में अगर सबसे पुराना पूछ लेता है तो वो है ब्रिटेन का संविधान। फिर हमने बात करी लिखित संविधान में कि विश्व का सबसे, अगर बात करें कि विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान कौन सा है, तो वो आपने देखा कि भारतीय संविधान। मेरे प्यारे दोस्तों, भारतीय संविधान में 395 अनुच्छेद, 12 अनुसूचियां और 25 से 26 लगभग क्या हैं, भाग हैं, यानी कि वर्तमान में 460 से अधिक अनुच्छेद हैं इसमें। 21वीं सदी में लिखा गया, 21वीं सदी में लिखा गया पहला संविधान कौन सा है, तो नेपाल का 2015 में, और फिर इसके बाद 2016 में थाईलैंड के। संविधान को फिर एक तरह से और डिवाइड करते हैं, जिसमें इसके लक्षण या प्रकृति देखते हैं। एकात्मक संविधान यानी कि जहां सर्वो सभी शक्तियां किसी एक संस्था, व्यक्ति या फिर हम लोग देखते हैं पद में निहित होती हैं, एकात्मक होता है। संघात्मक में मतलब देखें जब शक्तियों का बंटवारा मिलेगा आपको, जैसे कनाडा संघात्मक है, अमेरिका एकात्मक है। भारत की पूछ ले कि भारतीय संविधान कैसा है, तो मेरे प्यारे दोस्तों ना तो ये संघात्मक है और ना ही क्या है, एकात्मक है। इसलिए भारतीय संविधान में एकात्मक लक्षणों के साथ साथ संघात्मक लक्षण भी हैं। फिर हमने देखा संविधान के स्रोत, मैंने बताया था कि भारतीय संविधान जो है उसमें लगभग 60 देशों का अध्ययन किया गया और 60 देशों के अध्ययन के बाद इसे सुनियोजित किया गया था। जहां से जो बातें अच्छी लगी उन्हें संशोधन के साथ में भारतीय संविधान में शामिल कर लिया गया था। यहां हमने ब्रिटेन देखा, इकहरी नागरिकता, संसदीय शासन प्रणाली, विधि का शासन, निर्माण की प्रक्रिया, मंत्री परिषद और संवैधानिक उपचार और राष्ट्रपति की स्थिति, सारी बातें ब्रिटेन से ली गई हैं। न्यायपालिका, न्यायिक पुनरावलोकन, मौलिक अधिकार, उपराष्ट्रपति का पद, महाभियोग की प्रक्रिया, महाभियोग की प्रक्रिया, विधि का समान संरक्षण, तीनों सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर राष्ट्रपति और प्रस्तावना, ये सारी बातें अमेरिका के संविधान से ली गई हैं। ज्यादातर सवाल इन दोनों से ही पुटअप होता है, ब्रिटेन और किससे, अमेरिका से। तीसरा जो देश था वो हमने पढ़ा आयरलैंड के संविधान से, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो बात है डीपीएसपी, राज्य के नीति निर्देशक तत्व। देखो बहुत सारी बातें हम पढ़ सकते हैं, बट एग्जाम में जो सवाल रिपीटेड होते हैं, जो सवाल पूछे गए हैं और जो पूछे जाने की संभावनाएं संभावनाएं, वही बातें मैंने दोस्तों शामिल की हैं। इसके बाद रूस से लिया गया मौलिक कर्तव्य और पंचवर्षीय योजना। एक चीज और लिख सकते हैं आप कि जो हमारी भारतीय संविधान की प्रस्तावना है, इस प्रस्तावना में जो न्याय शब्द का उल्लेख है, ये न्याय शब्द भी कहाँ से लिया गया है? तो ये भी रूस या यूएसएसआर से लिया गया है। जर्मनी से क्या लिया गया है? आपातकाल के दौरान फंडामेंटल राइट्स का समाप्त समाप्त करने की प्रक्रिया, यानी अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन और तीन सौ उनसठ में जो उल्लेख है वो बातें कहीं ना कहीं जर्मनी से ली गई हैं। जबकि आपसे पूछ लेता है कि आपातकाल कहां से लिया गया है, तो आपातकाल प्रावधान 1935 के एक्ट से, जब ये ऑप्शन में नहीं होता है तो जर्मनी आंसर होगा। फिर देखो दक्षिण अफ्रीका से क्या है, दक्षिण अफ्रीका से संविधान संशोधन की प्रक्रिया आर्टिकल तीन सौ बहुत बार पूछा गया है, रिपीटेड होने वाला सवाल है दोस्तों। फ्रांस से क्या लिया गया है? स्वतंत्रता, समता, बंधुता, यानी इनका उल्लेख कहां पर है? प्रस्तावना में। ऑस्ट्रेलिया से क्या लिया गया है? समवर्ती सूची, प्रस्तावना की भाषा। और दोस्तों बात करें जापान से आर्टिकल 21 की शब्दावली, और कनाडा से लिया गया है अब भाग फर्स्ट में अनुच्छेद एक की शब्दावली, और संघवाद भी कहीं ना कहीं कहां से है? कनाडा से ही है, जिसमें दोस्तों संघ सूची और राज्य सूचियों का उल्लेख है। तो ये हमने बात करी आज कि भारतीय संविधान जो था उसकी बेसिक चीजें कि संविधान क्या है, प्रकार क्या है और संविधान के स्रोत क्या हैं। नेक्स्ट दोस्तों अगर हम बात करेंगे यहां से आगे तो हम कल स्टार्ट करने वाले हैं जो संविधान है, हम बात करेंगे कल से कि भारतीय जो संविधान है उस भारतीय संविधान के भाग फर्स्ट के बारे में। तो भाग फर्स्ट की क्लास जो है हम लोग यानी कि मंडे को लाएंगे। कल हम लोग जो बात करेंगे वो कल की क्लास में हम लोग शायद जहाँ तक है वहाँ तक हम लोग जो हमने पिछली क्लास में पढ़ा था संविधान सभा, उस संविधान सभा की प्रश्नोत्तरी को हल करेंगे। तो दोस्तों कल की क्लास हमारी इस संविधान सभा की प्रश्नोत्तरी को लेकर के रहेगी। पीवाईक्यू होंगे आपके, कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होंगे, कुछ आपके मॉडल पेपर क्वेश्चन होंगे। तो ध्यान रखेंगे, इस क्लास को भी आप जरूर देखें इस क्लास को, और इससे पहले आप टॉपिक का क्या करेंगे, रिवीजन करेंगे, और रिवीजन करने के बाद फिर इस क्लास को लेंगे। सैटरडे को हम बात करेंगे संविधान की, संविधान जो सभा है, संविधान सभा की जो प्रश्नोत्तरी है उससे संबंधित हम प्रश्न लेकर के आएंगे। तो वहाँ प्रश्नों को देखेंगे और आप ये आकलन करेंगे कि हमें कितना सीखा और कितना नहीं सीखा, क्या सीखा और क्या नहीं सीखा। तो दोस्तों अगर क्लास अच्छी लगी हो तो वही सब्सक्राइब, शेयर एवं लाइक जरूर करें। और धन्यवाद, नमस्कार सभी को महाशिवरात्रि की पुनः हार्दिक शुभकामनाएं।